आज की क्लास में हम लोग यह सीखने वाले हैं कि आप लोग किसी को किसे बेच सकते हैं बेच नहीं बल्क इसको बना किसे सकते हैं तो हम लोग आज बनाना सीखेंगे तो मैं Win活 को Open करने की लिए Window बटन से र को एक प्रेस करता हू और Winánt$ टाइप करके अंतर करता हू में हमने ये reference done किया हुआ है okay अगर इसमें कोई भी problem हो तो आप हमें comments में देख सकते हो और comment में हमसे कोई भी question पूज सकते हो आपको इसके बाद में भी अगर कुछ पूछना है तो भी कोई बात नहीं है आपको यहां से envelope create करना है envelope कैसे create के जाता है तो अभी में लोग को एक बात और भी बता दू कि envelope हम लोग कहते है लिपापा जो हमार पास खत होता है न और खत हम लोग किसी लिपापे में बंद कर देते हैं तो वही envelope आप कैसे बना है उसके ऊपर एक address लिका होता है मतलब जिसकी तरफ से है और जिसको बेजना है तो वह दोनो addresses आपने उस envelope पर लिके होते है आज हम लोग envelope बनाने सीखते हैं तो envelope पर click करते है जैसे में ने click किया आपके पास एक window open हो जाएगा जिसमें रिका होगा envelope and labels अब हम लोग सिर्फ envelope सीखते हैं envelope में आपने delivery address एंटर करना है delivery address यह होता है कि आप किसको यह letter send करना चाहते हो जिसको आप यह letter बेजना चाहते हो उसका एक यहाँ पर address होना चाहिए तो यहाँ पर हम लोग address लिखते हैं हम लोग बेजना चाहते हैं तो यहाँ पर हम लोग address लिखते हैं जिसको हम लोग बेजना चाहते हैं तो हम लोग address simple सा लिख देते हैं । अभर कोई और है आपको कहता है जिसमें आपको साइज डिये वाते हैं याद रखना है जो आप की page की worth है ना आप यहाँ से इस page की worth यहाँ तक, यहाँ पर पर यहाँ आप की worth है यहाँ आप से 8.67 तो हम लोग यहाँ पर जो worth है वो तरह करेंगे 9 इंच यहाँ सोगे यह points वगयरा है यहाँ से simple change कर सकते delivery address का जो points है या return address का points है तो आप यहां से simple change कर सकते हैं यहां पर आपने इसको touch नहीं करने हैं वहां पर आप लोग change करेंगे ओके कर दिया इसके बाद यहां पर आपना address लिखकर add to document लिखकर रहे हैं अब हम लोग ने एक envelope बनाया जिसमें हमार पास लिखा है यूसप और इसको हम लोग क्या करते हैं यहां पर यह लोग envelope यह envelope है और यह है हमारा जो letter जो हम लोग इसके envelope के अंदर letter बन करेंगे ना तो हमार पास है यहां पर तो आपको यहां पर लिखना है dear यहां पर आपने प्राम्केपी के सवावी तो एंटर करते हैं डेट किस तारीख पर यह हो गया अब हम लोग इसको तोड़ा सा डिजाइन कर देते हैं जिस्टिपाइट कर दिया डिजाइन किसे होगा मैं इसको तोड़ा सा जूम आउट कर देता हूं और यहां से इस एड्रेस को तोड़ा सा नीचे कर देता हूं हमने आना है पेज लियाउट में यहां पर करते हूं तो आपके पास page layout में यह option मिल जाएगा लेकिन अगर आप 2010 से latest origin यूज़ करते हूं तो आपके पास यहाँ पर design के अंदर आपको यह page background मिल जाएगा इसमें हमरे पास यह watermark या page color हम लोग page color देना चाहते हैं कौन से वाला तो आपको जो वाला color अच्छा लगी आप यहाँ से select करें border border में चाहते हो मुझे art वाज चाहिए art में आपके पास बहुत सारे styles हैं अगर आप कोई भी style select करते हूं तो उसका color भी आप यहाँ से change कर सकते हूं मैं इसको ok कर देता हूं तो यह हो गया हमार पास ऐसा हम लोग चाहते हैं इसको तोड़ा सा नीचे कर देते हैं इतो को यह हो गया हमारा address और यह जिसको हमने बेजना है और यह हो और पास वह address आ चुका है जो हमने delivery address लिकाता यह देखो तो हम लोग इसको delete कर देते हैं इसमें अपना वाला address लिकते है आपने यहां पर address लिका ओके लेबलस खितने हैं हम चाहते हैं मुझे 44 नहीं चाहिए मुझे तोड़ास जयादा या कम चाहिए इसमें आपके पास एह 10 लेबल्स नहीं चाहिए तो आपके पास 30 लेबल्स है मुझे 30 लेबर चाहिए और एक चीज और यहां से आप लेबल वेंडर को भी चेंज कर सकते हो Microsoft यह हमारे पास पहले से मुझूद रहा है इसमें हमारे पास जो यह लेबल इंपॉमेशन है तो यह कुछ अच्छी तरीके से हमें शो नहीं हो रहा है कि हमें कितने लेबल प्रेंट होगे हम चाहते हैं कि हमें शो करवा दो कितने लेबल आएंगे तो A1 की जो लेबल वेंडर्स है आपने इसको सेलेक करना है इसमें आप कोई भी size यानि product number select करो आपके पास यहाँ पर show करेगा कि आपके पास इसके अंदर कितने levels आएंगे हम लोग चाहते हैं हमें 30 चाहिए तो यह देखो हमाँ पास यह वाला है 30 ओके कर दिया फिर यहाँ पर आप new document पर click करेंगे जैसे अपने new document पर click कर दिया तो आपके पास जो आपका address है वो आपको 30 levels बना चुका होगा यह महाँ पास है table table के इंदर select करते हैं layout और इसको center करते हैं तो आपके पास जो यह text होगा यह बहुत अच्छी तरीकी से इस boxes के center में आएगा